हेलो फ्रेंड्स, आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए उत्तरायणी के त्यौहार की उत्तराखंड की बहुत ही फेमस डिश घुघुती। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ghughut बनाने के लिए ना सबसे पहले हमें गुड़ का पानी तैयार करना होगा। तो हम सबसे पहले इसमें दो ग्लास पानी डाल के आधा किलो से थोड़ा ज़्यादा गुड़ लिया है मैंने, इसको मैं उबाल लेती हूँ। जिससे ठंडा हो जाए ना तो फिर हम ghughut बनाएंगे। तो इनको पहले अच्छे से हम गला लेंगे और जब ये गुड़ गल जाए ना और ये उबलने की स्टेज में आए तो इसको पाँच से सात मिनट धीमी आंच पे पका लेना है। अच्छा, यहाँ ना मैं आपको परफेक्ट रेशो बताऊंगी अपने घुघुतों को क्रिस्पी और tasty बनाने का। तो यहाँ मैंने तीन कटोरी आटा लिया है सेम कटोरी से, और उससे थोड़ा सा कम एक कटोरी से मैंने सूजी ली है और वन फोर्थ कटोरी लिया है refined oil. और इसके साथ ही मैंने दो चम्मच तिल लिए हैं और साथ में लिया है तकरीबन दो चम्मच सौंफ और चार पांच इलायची लिए हैं, जिनको मैं थोड़ा सा पीस लेती हूँ और पीस के मैं इसमें डालूँगी, क्योंकि साबुत डालने में ना वो फ्राई करने में सब निकल जाता है। तो बस अब जैसे मेरे गुड़ का पानी ठंडा हो गया ना, तो पहले इस ऑयल को मैं अच्छे से आटे में मिक्स करूँगी और उसके बाद इस गुड़ के पानी से मैं इस आटे को गूंद दूँगी। अगर आप इस मेथड से ghughut बनाएंगे ना फ्रेंड्स, तो ये बहुत ही अच्छी क्रिस्पी और बहुत ही tasty बिस्कुटी बनेंगे। तो एक बार ये मेथड ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो देखिए जैसे ही मैंने आटा तैयार कर दिया है, तो बस उसके बाद हल्का सा हाथों में ऑयल लगाया मैंने और बस ऐसे ही इसको एक ये हमारी ट्रेडिशनल शेप है जो कि मैं दे रही हूँ, और इसके साथ साथ कोई भी तरीके से बना सकते हैं। तो ghughut जो हैं आप पंचमी तक, उत्तरायणी के त्यौहार से पंचमी तक कभी भी बना सकते हैं और इस तरीके से डायमंड शेप में बर्फ़ी के शेप भी ले सकते हैं। और देखिए मैंने सारे ghughut और अलग-अलग शेप को तैयार कर दिए हैं। बस उसके बाद मैंने कढ़ाई में refined oil लिया है, जिसको मैंने थोड़ा गर्म कर लिया और धीमी आंच पे ही इनको मैं हिला हिला के पकाऊंगी। ये बहुत ज़रूरी है, नहीं तो क्या होता है ना कि या बाहर से तो जल जाते हैं और अंदर से ये कच्चे से रह जाते हैं। तो अगर ऐसी धीमी आंच पे इनको पकाएंगे और उसके बाद इसको ठंडा करेंगे ना सबको पका के, तो ये बहुत ही अच्छे और क्रिस्पी बनते हैं। तो ये वीडियो मैं इसीलिए डाल रही हूँ क्योंकि बहुत लोग ये बोलते हैं कि ghughut tasty और अच्छे क्रिस्पी से नहीं बनते, जबकि मज़े की बात ये है ना कि इसमें अगर सब चीज़ों को एकदम प्रॉपर रेशो में डाला जाए तो ये बहुत ही अच्छे बनते हैं और बहुत ही tasty लगते हैं खाने में। तो हम उत्तराखंड वाले तो ये खाना पसंद करते ही हैं। इसके साथ साथ बाकी सभी कल्चर में भी ये अलग-अलग तरीके में अलग-अलग मौके में बनाया जाता है। तो बस आप भी इसको मेथड को ज़रूर ट्राई करें और मुझे बताइएगा कि आपके ghughut इस तरीके से कैसे बने। तब तक के लिए बाय बाय।